Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है अदरक और सौंठ में अंतर। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये अदरक। भारतीय रसोई में अदरक को किसी की परिचय की आवश्यकता नहीं है। इसको अंग्रेजी में Ginger कहा जाता है। ये मूलतः दक्षिण भारत और दक्षिण पूर्वी एशिया से है। यह Zingiber officinale वैज्ञानिक नाम वाले पौधे का प्रकंद यानी राइजोम है। भारतीय भोजनों, सब्जियों तथा दालों में अदरक ऐसे ही छोटे-छोटे टुकड़ों में या पेस्ट के रूप में उपयोग में लाया जाता है। अदरक का उपयोग सात्विक भोजन अर्थात बिना प्याज और लहसुन के भोजन में भी किया जाता है। अदरक का उपयोग केक, ब्रेड, बिस्किट, कैंडी और बहुत से पेय पदार्थों को स्वाद देने के लिए भी होता है। अदरक का आयुर्वेदिक पुस्तकों में ऊंचा स्थान है। चरक और सुश्रुत संहिता में अदरक के औषधीय गुणों का उल्लेख है। अदरक पाचन को बढ़ाने तथा भीतरी सूजन अर्थात इन्फ्लेमेशन दूर करने में सहायक है। अदरक के छिलके के नीचे बहुत सुगंध होती है, इसलिए आप इसे बिना धार वाली चीज से खुरच कर निकालें। अदरक जैसे दिखने वाले गलनगल तथा अदरक के विषय में जानने के लिए आप हमारा पिछला video देख सकते हैं। अदरक हर सब्जी की दुकान पर पूरे साल भर उपलब्ध रहता है। आज दूसरा है ये सौंठ, जो अदरक का ही सूखा हुआ रूप है। इसे अंग्रेजी में ड्राइड Ginger भी कहा जाता है। पुराने समय में सौंठ को घरों में ही बना लिया जाता था। सौंठ को बनाने के लिए अदरक को अच्छे से साफ कर उबाल कर सुखाया जाता है। फिर उसे चूने के पानी में भिगोकर कुछ समय रखने के बाद पुनः सुखा लिया जाता है। वैसे सौंठ हर परचून की दुकान पर पूरे साल भर उपलब्ध रहती है। सौंठ का उपयोग सर्दियों से बचाव के लिए बनाए जाने वाले काढ़े में होता है। सौंठ पाउडर बहुत से मसाले मिश्रण यानी स्पाइस ब्लेंड को बनाने के लिए भी उपयोग में लाया जाता है। सर्दियों के अनेक पकवानों, लड्डू और पंजीरी आदि में सौंठ का उपयोग होता है। ये है अदरक और ये है सौंठ और यहाँ है ये सौंठ का पाउडर। यह सौंठ इसी अदरक का सूखा हुआ रूप है। अदरक के स्वाद में हल्की सी झाल होती है, जबकि इस सौंठ में झाल थोड़ी कम होती है। अदरक और सौंठ के स्वाद में भिन्नता है। ऐसे में आप अदरक को सौंठ से सब्स्टिट्यूट या बदल नहीं सकते हैं, परंतु आप तरी इत्यादि में सौंठ का उपयोग एक नया टेस्ट देने के लिए कर सकते हैं। सौंठ की सुगंध इस अदरक की तुलना में अधिक तेज होती है। अदरक का उपयोग Everyday Life के भोजन में ताज़े मसाले के रूप में होता है, जबकि सौंठ का उपयोग विशिष्ट पकवानों में औषधि की तरह किया जाता है। इन दोनों का ही मूल्य आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इन दोनों का ही मूल्य मौसम तथा आपके लोकेशन पर निर्भर है। और हम आशा करते हैं आज के हमारी अदरक और सौंठ की ये झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.